Hello and welcome back. तो आज हमारे साथ Suraj Verma है।
तो भाई क्या करूँ, मेरा चैनल है।
Hand over.
Hello and welcome back to my channel. तो आज हम अपनी आरएस के कुछ Pros and Cons डिस्कस करने वाले हैं, जो आपको आयुष बताएंगे क्या क्या अच्छा लगता है इनको इस बाइक का।
बिल्कुल, तो चलिए ले चलता हूँ बाइक की तरफ आपको और बताता हूँ इस बाइक के Pros and Cons के बारे में।
तो इस बाइक के 10,000 किलोमीटर हम सेलिब्रेट करते हैं with Red Bull. Let's have some fun baby.
So today with me is the RS200 BS4, and I would say this is the best color, the graphite black. And today I'll be talking about pros and cons of the bike. So starting with the cons of the bike, uh, first thing, first thing I don't like about the RS200 is the seats, and it hasn't been updated, uh, from the BS3 and to the BS4 model. Uh, seats अभी भी उतनी ही हार्ड हैं जितनी पहले थी, और अगर इसको कंपेयर करें इसी की सेगमेंट की किसी और बाइक से तो बिल्कुल भी कुछ खास अच्छी नहीं है। जैसे ड्यूक 200 की भी हार्ड है, इसकी भी हार्ड है, तो सेम है। और जो अगली चीज़ जो मुझे इस बाइक की बुरी लगती है वो इसकी ब्रेक्स। एक्चुअली मैं बुरी तो नहीं कहूँगा, बट ओके ओके, कुछ खास बहुत अच्छा फीडबैक ऑफर नहीं करती। आ, जो इसकी डिस्क है वो उतनी मुझे लगता नहीं कि इस, आ, जैसे इसकी कंपटीटर्स की डिस्क है ड्यूक 200, आर सी 200 काफ़ी अच्छा बाइट ऑफर करती है, तो इसकी डिस्क उतना फील नहीं देती। बट हाँ, फिर भी इसमें ए बी एस, उनमें ए बी एस मिसिंग है, तो ये चीज़ कह सकते हैं। और उसके बाद जो एक और चीज़ इस बाइक में मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम लगती है वो इसका वेट। तो जो इसका वेट डिस्ट्रीब्यूशन है, इसमें बाइक में आगे काफ़ी ज़्यादा वेट रख दिया है, तो जब भी आप इस बाइक को कहीं ट्रैवल करोगे, माउंटेन्स पे ले जाओगे, तो कॉर्नर्स में ये बाइक थोड़ी सी प्रॉब्लम देगी। मतलब आपको लगेगा कि काफ़ी आगे का हैंडल हैवी हो रहा है, स्पेशली जब आपके पीछे लगेज हो या पिलियन हो तो काफ़ी हैवी लगता है। और उसके बाद इतनी कमियाँ थी इस बाइक में एज सच, और कोई कमी नहीं लगती मुझे इस बाइक की। काफ़ी बाकी सब कुछ काफ़ी सॉलिड बिल्ट है, और जैसा कि आप लोग जानते हैं काफ़ी हिट बाइक है Bajaj Pulsar RS200। तो अब बात कर लेते हैं बाइक के Pros की। इस बाइक में काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से आपको ये बाइक खरीदनी चाहिए। तो फर्स्ट चीज़, इसका 200 सीसी की जो मोटर है ये बहुत ही रिफाइंड और बहुत ही अच्छी मोटर है, और जिस तरह से ये टॉर्क बिल्डअप करती है, जितनी जल्दी बिल्डअप करती है, I don't think कि 200 सीसी में इतना अच्छा इंजन किसी बाइक का है, मुझे नहीं लगता है सच पर्सनली। और because इसमें टॉप स्पीड और एक्सेलरेशन का परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। जैसे कि आप वीडियोस में देखते हो आर वन फाइव की टॉप स्पीड तो ठीक है, अच्छी है, चलिए मानते हैं इससे बेटर है स्प्रॉकेट सेटअप की वजह से और भी चीज़ों की वजह से, बट एक्सेलरेशन फिर आर वन फाइव का बहुत ही कम है इससे कंपेयर करें अगर तो। फर्स्ट गियर में इतना पीछे हो जाती है कि फिर कोप अप करने के लिए आपको सिक्स गियर तक जाना पड़ता है। और सेम आर सी और ड्यूक का भी एक्सेलरेशन है पर टॉप स्पीड नहीं। इसका परफेक्ट ब्लेंड और परफेक्ट कॉम्बिनेशन बनता है इस बाइक का, इंजन का। जो सेकेंड चीज़ इसकी बात कर लेते हैं वो इसका माइलेज। ये बाइक अराउंड थर्टी के एम पी एल तक निकाल देती है।
एक लीटर में। और अगर थोड़ी सी कंडीशन ज़्यादा हार्श है तो ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट तो निकालती ही निकालती है, जो कि अच्छी बात है। और हाईवे पे अगर इस बाइक को आप ले जाएँ तो हाईवे पे ये और भी माइलेज दे सकती है, थर्टी फाइव के एम पी एल तक ईजिली दे सकती है। जैसा कि B S three R S है हम लोग के पास रेड कलर वाली, हम लोग नैनीताल गए थे तो अराउंड थर्टी फाइव से फोर्टी के बीच में उसने माइलेज दिया था। और नेक्स्ट चीज़ जो इस बाइक की बात करते हैं, जो लोग काफ़ी लोग कह रहे थे कि ये टेल लाइट है, ये थोड़ी कमज़ोर है, ये है वो है, तो ये टेल लाइट मैं बता दूँ ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग टेल लाइट है। अगर इसको आप बांध भी दो तभी ये टूट नहीं सकती। बट एक चीज़ जो इस टेल लाइट की नहीं चाहिए वो उसका लुक, ये थोड़ी सी मतलब मिक्स रिएक्शन रहता है, ज़्यादातर लोगों को टेल लाइट पसंद नहीं आती है। तो ये टेल लाइट की थोड़ा सा इशू मुझे लगता है कि देखने में उतनी खूबसूरत नहीं है जितनी एन एस वन एस की टेल लाइट है। और बात करते हैं प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स की, तो बहुत ही आ, अच्छे प्रोजेक्टर्स हैं, रात में रोड बहुत अच्छे से लाइट अप कर देते हैं। अगर आप इनके अंदर का बल्ब चेंज करना चाहो तो कर सकते हो, वाइट हो जाएंगे तो और भी खूबसूरत ये बाइक लगती है, इसकी ब्यूटी और बढ़ जाती है। और इसका स्पीडोमीटर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में। आ, जो एनालॉग डिजिटल का कॉम्बिनेशन है ये, हालांकि अब काफ़ी बाइक्स में डिजिटल आ रहे हैं। जैसा कि कुछ लोग इस बाइक को कंपेयर करते हैं F Z, F Z two five, तो उसको स्पीडोमीटर मैं कहूँगा बहुत ही बकवास है, कैलकुलेटर जैसा फील होता है। एक एनालॉग बहुत ही अग्रेसिव, बहुत ही अच्छी अच्छा ऑप्शन रहता है देखने के लिए और बहुत ही क्लियरली स्पीड डिस्प्ले होती है। तो ये थे इस बाइक के Pros और Cons. तो यही सब चीज़ें मुझे आपको बतानी थी। और
सो, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आप दोनों को Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक दोनों के डिस्क्रिप्शन में है, आप फॉलो कर सकते हैं। आपको काफ़ी अच्छे अच्छे स्टेप्स मिलेंगे वहाँ पे और इनके चैनल पे तो बहुत ही अच्छे मिलेंगे, काफ़ी क्रिएटिव आइडियाज़ आते रहते हैं तो वो करते रहते हैं। तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
और राइट सेफ।